हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग। मैं kapil chaudhary आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel inspiral study में। बच्चों, आज हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो कि क्लास टेंथ के how do organism reproduce chapter से लिया गया है। टॉपिक का नाम binary Fission है और बच्चों binary Fission हम अमीबा में पढ़ेंगे। ये बेसिक सा क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में आता है और आप लोगों को पता होना चाहिए कि अमीबा अपने से दूसरा अमीबा कैसे तैयार करता है। बच्चों, आप सभी जानते हैं कि एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म को कैसे तैयार किया जाता है, लेकिन अमीबा चूंकि एक यूनिसेल्यूलर जीव है, यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है, तो वो किस तरीके से अपना एक नया ऑर्गेनिज्म डेवलप करता है। तो बिल्कुल बच्चों, आप सही सोच रहे हैं कि अमीबा के बच्चे कैसे होते हैं, ये सभी हमें इस वीडियो में जानना है। चलिए शुरू कर लेते हैं। देखो बच्चों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अमीबा जो है वो क्या है, एक कोशिकीय जीव है, यानी कि ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो कि सिंगल सेल से बना हुआ है। ठीक है, सिंगल सेल से। अब बच्चों एक बात मुझे आप लोग बताओ कि अगर मेरे पास एक सेल है तो मेरे सारे काम वही एक सेल करेगी, क्लियर है। अगर मेरे पास बहुत सारी सेल हैं तो मैं अलग-अलग काम दे सकता हूं, है ना, अपनी अलग-अलग सेल को। तो बेसिक सी बात है बच्चों की जब ये एक सेल से बना हुआ है तो इसके सारे काम एक ही सेल करेगी, खाना भी वही करेगी, पीना भी वही करेगी, एक्सक्रेशन भी करेगी, रिप्रोडक्शन भी करेगी, सारे काम एक ही सेल के द्वारा होंगे। ठीक है जी। अब देखो बच्चों, ये अमीबा और ये binary Fission, यानी binary fission in amoeba हम लोग असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पढ़ते हैं, जो कि सबसे पहला टॉपिक है क्लास टेंथ के how do organism reproduce का। इसमें बच्चों क्या होता है, देखो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का जो मेन कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को बता दूं, आप सभी जानते हैं कि नए ऑर्गेनिज्म को तैयार करने के लिए मेल और फीमेल दोनों गैमेट की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है जी, दोनों गैमेट की आवश्यकता पड़ती है, यानी कह सकते हैं एक बॉय एंड एक गर्ल। ठीक है, समझ गए। लेकिन यहाँ पर असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बेसिकली हम कह सकते हैं कि इसमें सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है। ठीक है, कौन होता है? सिंगल पेरेंट, यानी इसमें मम्मी और पापा का कोई रोल नहीं है, इसमें मम्मी भी एक ही है और पापा भी एक ही है। क्लियर है जी। उसके बाद में जेनेटिक मटेरियल क्या होता है ये आप समझ लो। देखो बच्चों, जेनेटिक मटेरियल जो होता है वो न्यूक्लियस में पाया जाता है। ठीक है, यानी जो आपका डीएनए होता है, क्रोमोसोम्स होते हैं, आपके जेनेटिक मटेरियल होता है। ठीक है जी।
उसके बाद साइटोप्लाज्म, देखिए सेल के अंदर का जो फ्लूइड है, जो सेल मेम्ब्रेन और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बीच का पार्ट था, उसको हम साइटोप्लाज्म कहते हैं। इन दोनों को मैंने आपको क्यों बताया, ताकि आपको पता चले कि किस तरीके से क्या-क्या चीजें बटी हैं। अब देखो बच्चों, आपका जो अमीबा है उस अमीबा में दो तरीके से आपका डिवीजन होता है, ठीक है। पहला आपका कार्योकाइनेसिस, ठीक है, कार्योकाइनेसिस, और दूसरा आपका साइटोकाइनेसिस, ठीक है जी, साइटोकाइनेसिस। बच्चों काइनेसिस का मतलब होता है डिवीजन, ठीक है, डिवीजन होता है इसका मतलब, और कार्यो का मतलब होता है न्यूक्लियस, ठीक है जी। यानी पहली जो प्रोसेस रहेगी उसमें हमारा न्यूक्लियस का डिवीजन होगा, ठीक है। यानी सिंपल सी बात समझ के चलो कि न्यूक्लियस आपका बटेगा। उसके बाद में साइटोकाइनेसिस, काइनेसिस का मतलब होता है बच्चों आपका डिवीजन, और साइटो का मतलब चाहे तो आप सेल समझ लो और चाहे आप साइटोप्लाज्म समझ लो। यानी कह सकते हैं जी हम कि पहले आपका न्यूक्लियस बटेगा और दूसरे नंबर पे आपका कौन बटेगा, सेल बटेगी, यानी साइटोप्लाज्म अलग-अलग होगा। अब देखो बच्चों, सबसे पहली प्रोसेस क्या होगी। देखिए ये हमारे पास नॉर्मल अमीबा है। जब नॉर्मल अमीबा होता है और वो अपना रिप्रोडक्शन करता है यानी Binary Fission करता है, तो सबसे पहले, ठीक है, ये अमीबा को आप किसी भी शेप में बना सकते हो, सबसे पहले वो क्या करता है, वो अपना न्यूक्लियस को डिवीजन करता है, यानी न्यूक्लियस को अलग-अलग करता है, ठीक है बच्चों, समझ गए। सबसे पहले क्या होता है, सेल्स का इलोंगेशन होता है और इसमें जो आपका न्यूक्लियस है वो आपका थोड़ा सा इलोंगेटेड हो जाता है। क्यों होता है वो जरा ध्यान से सुन लो। देखो बच्चों, सबसे पहले कार्योकाइनेसिस ही क्यों हुआ, सबसे पहले न्यूक्लियस ही क्यों बटा, क्योंकि ये इसका जेनेटिक मटेरियल है। और कभी भी आप लोग कुछ भी कोई भी डिवीजन करेंगे तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि सबसे पहले जेनेटिक मटेरियल यानी आपका न्यूक्लियस ही बटेगा, ठीक है जी। अब देखो बच्चों, सबसे पहले क्या हुआ कि सेल्स का इलोंगेशन हुआ, यानी इलोंगेशन, इलोंगेशन ऑफ सेल्स। कहने का मतलब है कि सेल्स आपकी बढ़ गई है ना, यानी न्यूक्लियस आपका चौड़ा हो गया, या फिर कह सकते हैं जेनेटिक मटेरियल को इसने डुप्लीकेट कर दिया, ठीक है जी। उसके बाद में नेक्स्ट जो आता है हमारा, नेक्स्ट वाली जो प्रोसेस है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, नेक्स्ट, नेक्स्ट वाली जो प्रोसेस है उसमें क्या होगा कि ये आपका कुछ इस तरीके से बन जाएगा आपका अमीबा, ठीक है, जिसमें यहाँ भी न्यूक्लियस और यहाँ भी न्यूक्लियस। इस प्रोसेस को हम कहते हैं कार्योकाइनेसिस, यानी जब आपका न्यूक्लियस अलग हो जाए उसको कहेंगे कार्योकाइनेसिस। और जो नेक्स्ट वाली आपकी प्रोसेस आती है उसमें आपका क्या होगा, उसमें ये दोनों अमीबा आपके अलग अलग बन जाएंगे, यानी दो पार्ट में डिवाइड हो जाएंगे। देखो बच्चों, Binary Fission में ये सबसे पहली जो नॉर्मल अमीबा था हमारे पास, इसको कहते हैं हम पेरेंट सेल, ठीक है, क्या कहते हैं, पेरेंट सेल्स, ठीक है। अब पेरेंट सेल से ये दो सेल तैयार हुई तो इनको कहेंगे डॉटर सेल, ठीक है, क्या कहेंगे जी, डॉटर सेल यानी पुत्री कोशिका, उसको कहेंगे पैतृक कोशिका। एक बात हमेशा ध्यान रखना, अगर Binary Fission हो रहा है तो सबसे पहली चीज कैरियोकाइनेसिस होगा, दूसरी चीज साइटोकाइनेसिस होगा, यानी पहले नंबर पे आपका न्यूक्लियस बटेगा और दूसरे नंबर पे आपका साइटोप्लाज्म बटेगा। एक बात और ध्यान रखने वाली है कि आप लोगों का Binary Fission होने पर सबसे पहले जो आपका जो प्रोडक्ट बन के आ रहा है वो दो बनेंगे, यानी दो डॉटर सेल बनेंगी एक पेरेंट सेल से। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर मैंने आपको जेनेटिक मटेरियल क्यों बताया था, क्योंकि यहाँ पे जेनेटिक मटेरियल ही बट रहा है, डिवाइड हो रहा है। उसके बाद साइटोप्लाज्म क्यों बताया, क्योंकि यहाँ साइटोप्लाज्म आपका डिवाइड हो रहा है, सेल आपकी डिवाइड हो रही है। I hope बच्चों टॉपिक is cleared. बस आज के लिए इतना ही बच्चों, फिर मिलता हूँ एक इंटरेस्टिंग टॉपिक में। और सबसे बड़ी बात तो यही कह दूं आपको, सब्सक्राइब करना चैनल को और फैला दो अपने दोस्तों तक। बच्चों आज के लिए इतना ही। जय श्री राम, जय हिंद, जय भारत।